हेलो व्रीवन आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टेडी पॉइंट यूटूब चैनल पर आई वेलकम यू आल तो स्टेडी पॉइंट और आज के इस पटिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग रीजनिंग के कुछ बहुत ही इंपोर्टन फाइफ कोशन डिसकस करेंगे जो कि आपके आने वाले एक्जाम पॉइंट ऑफिस से बहुत जी जाद है इंपोर्टन है क्योंकि इस तरह की कोशन एक्जाम में बार बार रिपीटिटली पूशी आते हैं डिसकेशन को स्टार्ट करने से पहले बता दूँ मैं आपको रीजनिंग, मैस, साइन्स और जीकी की प्लेइलिस्ट बनी हुए तो अपने वीडियो को जरूर दीगा है क्योंकि उन्में इंपोर्टन को डिसकस किया गया है अगर अभी तक आपने स्टडी पॉइंट यूटूब चैनलों को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा वीडियो को अपने फेंट सर्किल में शेयर जरूर करिएगा तो पहले कोशन पर हम लोग आते हैं, कोशन दिया हुआ है चित्र में दिखाया अनुसार, शीट से एक बॉक्स बनाया जा सकता है बॉक्स में यू के विपरीत सता पर कौन सा अक्षर होगा आपके सामने चार आप्शन या पर दिया हुआ है देखे इस तरह के कोशन को करने के लिए नॉर्मल मेथड भी होता है यहां पर हम लोग देखते हैं एक ट्रिक के मादधम से इसको हम लोग सॉल्फ करने की कोशिश करेंगे कहले सॉल्फ करेंगे देखे यहां पर जो इस तरह के कोशन दिया जाए तो हमें क्या करना होता है यहां पर दिया हुआ है सबसे जो लंबी लाइन दीर होती है होगा यहांपर 3 होगा यहांपर 4 यानि कि एक की विप्र отпuffle In यहांपर 5 कोशन में नहीं होगा इसक यहांपर क्या होगा व ज़ेगा और कोशन में पूछ रहा है कि box में U के विपरीत सता पर कौन सा अक्षर होगा आयोप यह कोशन आपको समझ में आ गया है कुछ नहीं करना होता है बस आपको जो सबसे लंबा वाले यहां पर जो ब्लॉक दिया रहता उसको चेक करना होता है उसमें 1 2 3 4 मेंशन कर लेते हैं और अगर आपसे कुछ भी पूछे इस तरह के question में कि W की विपरीत तो अगर पूछ लिया तो आप बता देंगे यहां पर वाई हो जाएगा और X की जगहां के X की विपरीत क्या हो जाएगा Z इस तरह आप इस तरह के question को solve कर सकते हैं यह बहुत यह अच्छे तरीके समझ में आ दिसकस किया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो आप उस वीडियो को जरूर देखेगा नेक्स कोशन पर हम लोग आते हैं कोशन है कोशन है कोशन है इसी है दिये गए विकल्पों में लुप्त संख्या ग्यात कीजिए इस तरह की question मैंने कई सॉल्व कराया है के वीडियो में तो इस तरह के question को solve करने के लिए हर एक question का अपना अलग pattern होता है आपके सामने चार option दिया हुआ है तो आपको बताना है यहां पर दे रखा है तो यहां पर क्या pattern follow किया गया है देखिए यहां पर आपको किसी तरह यहां पर जो बारा है यह कैसे यह आपको पता करना है तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं जो यह ब्लॉक दे रखा है ठीक है इसमें इसमें और इसमें ठीक है इसमें हम लोग चेक करते हैं कैसे कर चार, चार, और इनको हम लोग कर देंगे, फलस, चार, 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 बारा, 12, जो, इनको ब मस्त Imat इसे पैटर निया नहीं को!? एक ब्लोक यहां दे रख जाRIA, एक ब्लोक यहां दे रख जेएIST को फैटर ना कथा है। 23 में से 18 माइनस कर देंगे क्या है बचेगा 5 24 में से 19 माइनस कर देंगे तो बचेगा 5 25 में से 20 माइनस कर देंगे तो बचेगा 5 यानि कि 5 5 5 इनको प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा 15 ठीक है जो कि हमारा option A में साफ साफ दिख रहा है को इसको मारकि सब्सक्रेश करें इसको मैनिस करके जो प्लस कर दीनों को इस तर् specially कोशनकों दो को मैंने बताए कि इसमें लुप्त संख्या ग्धाथ करने वाले कोशन होते हैं उसमें हर एक कोशन का अपना अलग pattern होता है तो उसमें आपको ज़्यादा ज़्यादा practice की ज़रुत होगी आयोब यह कोशन भी आपको समझ में आ गया होगा अगर कोशन समझ में आ गया है तो वीडियो को like ज़रूर कीजेगा और आपने friend circle में share भी ज़रूर कीजेगा next question है blood relation से एक कोशन है और इसे भी कोशन पूछे आते हैं कोशन क्या दे रखा है A तथा B भाई है A और B क्या है भाई है C जो है B की क्या है बहन है और यदि D A की बेटी है तो C का D से क्या रिष्टा होगा इस तरह कोशन करने के लिए क्या होता है अगर same same relation होता है तो एक line से यहाँ पर दर्शात है जैसे कि भाई भाई है A B ठीक है तो यह लोग भाई है तो यहाँ पर हम लोग कर देंगे A से यहाँ पर denote करते है ठीक है अगर यहाँ पर A का कोई father होता Z होता तो यह एक उपर चला जाता Z ठीक है अगर husband wife का relation होता है जैसे कि C और D मालेजी एक्जामपल में तो हम लोग दो line से यहाँ पर denote करते है मालेजी जैसे कि यहाँ पर दे रखा है A और B भाई है तो मालेजी एक ही कोई बेटी होगी तो उसको हम लोग यहाँ पर नीचे से denote करेंगे A की मालेजी बेटी X है तो यहाँ पर minus हो जाएगा क्योंकि बेटी है तो minus होता है male के लिए plus का symbol होता है और female के लिए minus का symbol होता है ठीक है एक generation यहाँ पर नीचे चला जाएगा अगर A का कोई father होगा तो यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर y है तो यहाँ पर हम लोग उपर से denote कर देते हैं एक generation उपर चला जाएगा और इंका कोई होगा तो यहाँ पर एक generation नीचे चला जाता है ठीक है this one तो हम normal में आपको यहाँ पर fact बता है इसको solve कैसे करेंगे दिया है कि a तता भी भाई है यानि कि same है तो आपको पता है मैंने बता है कि भाई है तो a और b यहाँ पर भाई हो जाएगे a और b यहाँ पर है भाई यह line से denote करेंगे यह है plus plus ठीक है क्योंकि brother है c जो है b की बहन है जब यह लोग भाई है तो इनकी बहन होगी c तो बहन होगी तो यह माईनस c से denote करेंगे यदि d a की बेटी है यह जो d है यह a की बेटी है यहाँ पर थोड़ा चोटा सा करके बताना होगा a और b यह है भाई ठीक है और इनकी एक बहन है c माईनस और जो है d a की बेटी है यहाँ पर d लिख लेते है यह बेटी है किसकी a की तो c d से क्या रिस्ता है यानि की c का मतलब इसका relation पूछा है c का relation पूछा है यहाँ पर c का d से क्या relation होगा ठीक है आंसर हो जागा यहाँ पर बुआ और वेसी बात है अगर यहाँ पर यह दुनों भाई है ठीक है यह उनकी बेहन है और भाई की बेटी जो है क्या कलाएगी इस भाई की यहाँ से यहाँ पर भुआ ठीक है simple question है यह आपको समझ में आगया होगा इसमें अदा explain करने का ज़रूद नहीं देखिए blood relation का question आए तो उसको आप खुद से relate करके question को solve करने कोशिश क्या करिए तो question अपने आपने ही solve हो जाएगा असानी से फिर से एक बार देख लेते हैं अगर आपको नहीं आया देखिए A और B यह हैं भाई इनकी एक बेहन है C ठीक है और A की एक बेटी है D तो C D से क्या relation को यहीं पूछा है तो C जो है D की बुआ होगी ठीक है यहाँ पर option A हो जाएगा यहाँ पर हमारा सही answer यह भी question आपके लिए समझ में आगया होगा और इस तरह के question exam में पूछे भी जाते हैं कई बार important हमने दिया हुआ है नीचे देगे आकरिती में कुल कितने त्रिबूच है यहाँ पर एक आकरिती दे रखी आपको आपको बताना यहाँ पर कितने त्रिबूच है चार option आपके सामने दिया हुआ है तो इस तरह question solve कोने के सबसे पहले आपको देख लेते हैं यहाँ पर देखे आपको यह एक यहाँ पर जो दिख रहा है यहाँ पर तीन है ठीक है तो यहाँ पर हो गया तीन त्रिबूच एक दो और एक बड़ा वाला तीन ठीक है उसके बाद यहाँ पर देखी यह तीन यहाँ पर हो गया और इसी तरह इस साइड भी यह देख रहे हैं, यहां पर तीन यह हो गए, यह एक, दो और एक बड़ा वाला, उसके बाद यह, चार, और इधर ही, पांचे, दो यहां पर हो गए, और एक बड़ा वाला तो है यहां पर एक, और उसके बाद, यह वाले, यह वाले, ठीक है, तो यहां पर हो गए, टोटल 14, यहां पर टोटल 14 आपके त्रिबूज है, जो कि ऑप्शन B में साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, अगर यह कोशन आपको समझ में नहीं आओ, तो कमेंटर से में ज़रू बताएगा, इस कोशन को में फिर से बताऊंगी, ठीक है, ठीक है, तो इसमें बहुत होच-पोच हो रहा है, तो फिलाल इसमें टोटल 14 त्रिबूज है, तो ऑप्शन B हो जाएगा, यहां पर हमारा सही आंसर, नेक्ट कोशन पर हम लोग आते हैं, कोशन दिया हुआ है, कि मागनेट शब्द के अक्षरों को वर्णा नुक्रम में विवस्चित करने के बाद इस शब्द में कितने अक्षरों की स्थिति आ परिवर्दित रहेगी, वर्णा नुक्रम मतलब अल्फाबेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्रोनॉल्जिकल ओर्डर में, यहां पर दिया हुआ है, मागनेट, ठीक है, इसमें हम लोग A, B, C, D की हि ए, T, ठीक है, इसको हम लोग, according to A, B, C, D, हम लोग इसको विवस्चित करेंगे, तो पहले क्या आता है, पहले आता है, ठीक है, ए के बाद क्या आता है हमारा, according to this, यहां पर है, E, E के बाद यहां पर G, फिर M, N, फिर T, अब इसको आप लोग देख रहे हैं, कोशन हम क्या क करें, देखे, मैंगनेट शब्द के अक्षरों को वर्णा नुक्रा में व्यवस्चित करने के बाद, इस शब्द में कितने अक्षरों की इस्थिति आपरिवर्थित रहे हैं, तो आप यहां पर देख रहे हैं, कि कितने शब्दों की इस्थिति आपरिवर्थित रहे हैं, जो यहाँ पर G है यह परिवर्तित है और जो यहाँ पर T है यह परिवर्तित है तो यहाँ पर दो अक्षर ऐसे हैं जिनके इसी थी आ परिवर्तित रहरी तो ऑप्शन B हो जाएगा यहाँ पर हमारा सही आंसर आयो पर कोशन आपको समझ माया क्या कोशन नहीं करना है यहाँ प प्लेस पर थे कौन कौन से था एक थो था टी और एक था आपका क्या जी ठीक है तो ऑप्शन बी हो जाए गए हमारा सही आंसर यहां पर हमने आज कुछ फाइव इंपोर्टन को डिसकस किया जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए इंपोर्टन्ट है विडियो को लाइक औ धूचिए तक यू